मल्टी बर्गर पिन्नी स्टॉक न्यूज स्टॉक मार्केट में मल्टी बर्गर पिन्नी स्टॉक ने इन्वेस्टरों को काफी सारा रिटर्ण दिया था नमबर वन दोस्तो एक साल में एक रुपए का स्टॉक बढ़कर एक तालिस रुपए का हो गया था टिटी आई इंटर्प्राइजस की स्टॉकों ने पिछले एक साल में 3785 रुपए का रिटन दिया था नमबर टू पिन्नी स्टॉक 18 दिसंबर 2020 में एक रुपए का एक रुपए पर क्लोज हुआ था वही 20 दिसंबर 2021 को बंबाई इस्टॉक एक्सेंज में 40.80 रुपए पर हाई लेवल पर बहुच गया था और ऐसे लार्ज काप जिन्होंने एक से तीन साल में निफ्टी हंडेट टियार आई से अच्छा रिटन दिया नमबर वन आईपीओ लॉट साइज में हर इन्वेस्टर को मिनिममम 69 सेर और 269 के मल्टीपल सेरों में बिट लगाया जा सकता है पर टू इन्वेस्ट लिमिट ब्रिटेल इन्वेस्टर हर लॉट में मिनिममम 14,904 रुपए और लगा सकता है और दोस्तों 13 लॉट में मिनिमम 10,93,752 रुपए इन्वेस्ट कर सकता है पर ट्री आईपीओ अलाउटमेंट डेट सेरों के लिए अलाउटमेंट डेट 18 दिसंबर और दोस्तों फेलियर इन्वेस्टर के लिए 22 दिसंबर तक रिफंड के लिए डेट मिल सकती है नमबर 4 आईपीओ लिस्ट नेशनल इस्टोक चेंज और मॉंबई इस्टोक एक्सचेंज पर सेरों की लिस्ट 31 दिसंबर इजैक्ट की जाती है दोस्तों सॉट नीव्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो